नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल OM Tricks में। अगर आप क्लास टेंथ और class twelfth UP board, Bihar board, CBSE board की तैयारी करने के लिए हमारे चैनल OM Tricks पर आए हो तो जल्दी चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा देना, क्योंकि हमारे चैनल पर class tenth, class twelfth, UP board, Hindi medium और इंग्लिश मीडियम की जम करके तैयारी हमेशा चलती रहती है दोस्तों। और अगर आप इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चाहते हो दोस्तों अपने यूपी बोर्ड की तैयारी के लिए, तो विद्याकुंज प्लेटफॉर्म का लिंक आपको दिया गया है, जा करके वहां के वीडियो एनरोल करके आप फ्री में वीडियो देख सकते हो दोस्तों। तो इससे पहले बिना समय गंवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शाश्वत और आप देख रहे हैं OM Tricks यूट्यूब चैनल। यहां पे क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए मैं फिजिक्स का एक और वीडियो लेकर के आ चुका हूं। यह है क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स, जिसका चैप्टर का नाम है हमारा गतिमान आवेश और चुंबकत्व। इस चैप्टर के अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखा, क्योंकि इसका एक वीडियो बन चुका है, तो आप क्लास ट्वेल्थ की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं दोस्तों। एक और बात, नए आए हो चैनल पर और ये वाला वीडियो देख रहे हो तो नीचे दिए गए लाल वाले बटन से चैनल को जल्दी से Subscribe कर लो और बेल आइकन तो ज़रूर दबा लो, ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके दोस्तों। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं आपको महत्वपूर्ण प्रश्न, अति लघुत्तरीय प्रश्न। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न, प्रश्न संख्या एक, लॉरेंज बल क्या है? 2009 और 2018 में, 18 में यानी कि इसी साल पूछा गया था। तो लॉरेंज बल क्या है? या एक इलेक्ट्रॉन आवेश E प्लस इंटू एक्स अक्ष की दिशा में V से चल, V चाल से समरूप चुंबकीय क्षेत्र B जो माइनस वाई है, B जो माइनस वाई अक्ष की दिशा में है, प्रवेश करता है। इलेक्ट्रॉन का कार्य करने वाले बल का सूत्र एवं दिशा ज्ञात कीजिए। प्रश्न इसी में है, लॉरेंज बल में है, आपको समझ में आ जाएगा। 2015 में वाला प्रश्न भी आया था। चलते हैं आपको पहले लॉरेंज बल के बारे में बताते हैं। उत्तर, चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश इलेक्ट्रॉन पर लगने वाले चुंबकीय बल लॉरेंज बल कहलाते हैं। यदि Q और V वेग से चुंबकीय क्षेत्र B की दिशा से कोण थीटा की कमी थीटा कोण पर गति करें तो उस पर कार्य करने वाला लॉरेंज बल F is equal to, Lorentz बल F is equal to Q V B sine theta, Q V B sine theta. बल की दिशा V तथा B दोनों के लंबवत होती है। ठीक है, तो ये हमारा प्रश्न कंप्लीट हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट था प्रश्न लॉरेंज बल, जिसकी परिभाषा आपको लिखनी थी। लॉरेंज बल में हमारा फार्मा फार्मूला कौन सा रेडियस हुआ है, V is equal to Q V B sine theta, ये है हमारा, ठीक है, साइन थीटा। तो ये आप क्वेश्चन कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
क्यू आवेश वाला कोई कण वी से एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के समांतर दिशा में गति कर रहा है, इस कण पर लगने वाले बल का मान कितना होगा? वो मान होगा हमारा दोस्तों F is equal to, क्या बताया था मैंने ऊपर आपको, क्यू वी बी तो जरूर लगेगा, साइन थीटा भी जरूर लगेगा, आगे का मान चेंज हो जाएगा, इज इक्वल टू, मैंने कहा था ना आगे का मान चेंज हो जाएगा, Q V B sine zero degree हो जाएगा, Q V B, Q V B sine zero degree अर्थात जीरो। साइन जीरो डिग्री का कितना मान होता है, साइन जीरो का कितना मान होता है, साइन जीरो का मान होता है जीरो, ठीक है, अर्थात शून्य, ठीक है। साइन जीरो, अगर अब आपने मान नहीं याद करें तो केमिस्ट्री में मान के बिना आगे काम नहीं हो पाएगा, मान जा करके याद कर लेना, ठीक है। तो जीरो मान होगा इसका, अर्थात जीरो, ठीक है। 2016 में प्रश्न पूछा गया था, इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण प्रश्न, टिक लगा लेना अच्छे से, तो पेंसिल से इधर टिक लगा भी हुआ है, ठीक है, मैंने ही लगाया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और हाँ दोस्तों, ये प्रश्न अगर आपको आपकी क्वेश्चन बैंक, आपकी किताब में नहीं मिलता है तो इस प्रश्न का पीडीएफ मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में इसीलिए दे रखा हूं कि आपको कोई दिक्कत पड़ने पर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लें और पढ़ लें इस प्रश्न से, क्योंकि ये प्रश्न अलग-अलग तरीके से अलग-अलग किताबों से ढूंढ-ढूंढ करके बनाए गए हैं, छापे गए हैं, तो आप इनको देख लें और पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उस भौतिक राशि का नाम बताइए जिसका मात्रक वेबर मीटर स्क्वायर है, तो वो होती है हमारी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान जो होता है हमारा वेबर मीटर माइनस टू है। 2018 में ये प्रश्न पूछा गया था, यानी इसी साल बोर्ड की परीक्षा में ये वाला प्रश्न आया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साइक्लोट्रॉन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? साइक्लोट्रॉन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये 2016 में प्रश्न पूछा गया था। तो साइक्लोट्रॉन का सिद्धांत आपको लिखना है। तो उत्तर, साइक्लोट्रॉन के कार्य करने का सिद्धांत यह है कि डीज के बीच, डीज के बीच लगने वाले प्रत्यावर्ती विभवांतर की रेडियो आवृत्ति डीज के भीतर आवेशित कण के परिक्रमण की आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, ये हमारा होना चाहिए, ठीक है। साइक्लोट्रॉन के कार्य करने का सिद्धांत यह है कि डीज के बीच में लगने वाला बल, डीज के बीच में जो बल लगेगा वो लगने वाला बल प्रत्यावर्ती की विभवांतर अगर होगा तब हमारी रेडियो आवृत्ति डीज के भीतर आवेशित होगी, आवेशित कण के प्रतिक्रमण होंगे, अन्यथा नहीं होंगे। तो ये सिद्धांत आप लिख देना कि अगर हम डीज के बीच लगने वाले प्रत्यावर्ती विभवांतर की रेडियो आवृत्ति डीज के भीतर आवेशित कण के परिक्रमण की आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, तब ये हमारी क्रिया संपन्न होगी। तो ये सिद्धांत हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। म्यू जीरो ई जीरो का मान ज्ञात कीजिए। संकेतों के सामान्य अर्थ हैं one upon nine into ten to the power sixteen. तो वन अपॉन हमारा हो गया कूलाम हो गया, लिख देता हूँ कूलाम बटे एम्पियर, ठीक है, A into A into M metre, ठीक है, कूलाम हिंदी में लिख देता हूँ कूलाम बटे एम्पियर, ठीक है, एम्पियर इंटू मीटर, ये मान होता है एम्पियर इंटू मीटर का होल स्क्वायर, ठीक है, इस तरह जैसे आपके सामने लिखा हुआ होगा, ये देखिए आपके सामने, तो ये मान होगा हमारा, ये मान, ठीक है। तो 2018 में प्रश्न पूछा गया था, ये यही साल पूछा गया था, एक नंबर का प्रश्न पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। म्यू जीरो ई जीरो का विमीय सूत्र क्या होता है, लिखिए। 2017 पिछले साल प्रश्न पूछा गया था। सूत्र ले देख लो यहाँ पे, ये होता है सूत्र, ठीक है, ये सूत्र है हमारा L minus square T square, ये एकदम करेक्ट सूत्र है। दो नंबर का प्रश्न ये वाला पूछा गया था पिछले साल 2017 में, तो अच्छे से देख लो, ये सूत्र मैंने आपको बता दिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए। 2014, 15, 16, 17, सॉरी 16 नहीं 17 और 18, 17 18 लगातार आया, 14 और 15 में गैप है, ठीक है, 14 और 15 लगातार आया, 17 और 18 लगातार आया, ठीक है। 19 के लिए जम करके इसको तैयार कर लेना, ठीक है। तो चलते हैं इसके उत्तर की तरफ। किसी बंद वक्र के परितः चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का रे, रेखा समाकलन लाइन इंटीग्रल उस बंद वक्र द्वारा घिरे क्षेत्रफल में से गुजरने वाला कुल वैद्युत धारा का म्यू जीरो गुना होता है, जहां म्यू जीरो निर्वात में निरपेक्ष चुंबकशीलता है, ठीक है। देन इसके बाद आप ये फार्मूला लिख देना, ये रहा फार्मूला आपका, mu zero is equal to C into, ये बीच में अगर आप जहाँ कहीं भी बीच में आप बिंदु देखते हो, छोटा सा बिंदु लगा होता है, ठीक है, वो बिंदु नहीं होता, बिंदु आपको दिखाने के लिए लगा होता है, पर वो इंटू होता है, ठीक है। D L is equal to mu zero point mu zero point one, ठीक है, ये हमारा फार्मूला है, ठीक है। तो इस फार्मूले को आप लिख देना और नीचे खोज तो नीचे मान लिख देना इसके, जिसमें आई पथ द्वारा घिरी नेट धारा सी बंद परिपथ है, बंद पथ की सीमा है। तो सी है बंद पथ की सीमा, ये देखिए यहाँ पे आई धारा पर, आई पथ पर द्वारा घिरी नेट सीमा धारा, जो नेट सीमा धारा घिरी है, ये देखिए नेट सीमा धारा कहते हैं इसको, नेट सीमा धारा घिरी है, इसको आप कहेंगे सी बंद परिपथ की सीमा है, ये सी का मान, ठीक है। तो ये प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है एक एम्पियर की परिभाषा दीजिए। एक एम्पियर की आपको परिभाषा देने की, एक एम्पियर होता क्या है आखिर, तो देते हैं आपको परिभाषा। एक एम्पियर वह वैद्युत धारा है जो कि निर्वात अथवा वायु में एक मीटर दूर रखे दो समांतर तारों में प्रवाहित होती है। आप मान लो कि आपके सामने दो मीटर पर दो तार रखे हुए हैं, एक एक मीटर की दूरी पर, दूर पर, ठीक है, दो तार रखे हुए हैं और दो तार समांतर रखे हुए हैं, समांतर मतलब पैरेलल रखे हुए हैं, ठीक है। तो तारों में प्रवाहित जो ऊर्जा होगी, ऊर्जा मतलब आपकी जो बिजली जाती है दो तारों के बीच में, उसी को कहते हैं एक एम्पियर धारा, दो एम्पियर धारा, कितने एम्पियर धारा आप अपने बिजली वाले से लेते हो, ठीक है। होने वाली उसी की प्रति मीटर की लंबाई, लंबाई इसकी मानी जाती है दो गुणे दस की घात माइनस सात न्यूटन का बल आरोपित करती है। तो ये प्रश्न कंप्लीट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लंबी धारावाही परिनालिका के भीतरी अक्ष पर स्थित बिंदु पर चुंबकीय बल क्षेत्र का सूत्र लिखिए। 2018, जहां 2018 लग जाए जान लो कि इसी साल 2000 परीक्षा में पूछा गया था, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखने चलते हैं। मान होगा इसका B equal to mu zero N I, N I, ठीक है, म्यू जीरो एन आई और नीचे आई, और mu zero N I newton बड़े मीटर, न्यूटन एम्पियर माइनस मीटर, ये देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो जहां एन आई परिनालिका के प्रति मीटर की लंबाई है, ठीक है, प्रति फेरे हैं, लंबाई के प्रति फेरे हैं। यहाँ पे एन आई परिनालिका जो यहाँ पे ऊपर दी गई है वो परिनालिका के प्रति मीटर लंबाई के फेरे हैं। तो यहाँ तक कि हमारे एक और क्वेश्चन बचा हुआ है शायद, हाँ एक और क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसको और जान लेते हैं। दो समांतर धारावाही चालकों के बीच लगने वाले बल की प्रकृति कब आकर्षण तथा कब प्रतिकर्षण होती है? 2018 में ये वाला प्रश्न पूछा गया था। तो उत्तर हम इसका देंगे, उत्तर यदि दो समांतर धारावाही चालकों में धाराएं एक ही दिशा में हैं तो एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। यदि दोनों चालकों में धाराएं विपरीत दिशाओं में हैं तो वे एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेंगे। तो ये दो नंबर का प्रश्न है, 2018 यानी कि इसी वर्ष पूछा गया था। तो यहाँ तक कि हमारे प्रश्न ये कंप्लीट हो जाते हैं। तो दोस्तों इसका मैंने अपने पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जा करके डाउनलोड कर लेना इसका पीडीएफ, आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, जा करके सभी लोग डाउनलोड कर लो। तो जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना और उन सभी दोस्तों को अपने इस वीडियो को शेयर कर दो अपने व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम के ज़रिए या फिर फेसबुक के ज़रिए, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए उन सभी को शेयर कर दो जिनसे ये वीडियो देखें और उनकी हेल्प हो दसवीं बारहवीं की तैयारी के लिए। तो मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and subscribe now OM Tricks YouTube channel.